वेलो फेंट कैसे हैं आप दोस्तों आज मैं आपको उताना हूं बहुत ही कमाल के एक फीचर के बारे बारे मताने वाराऊं जैसे कि आपको पता होगा Samsung Galaxy 1 UI 6.1 में आपको लाइव ट्रांसेटर का आपको जो फीचर मिलता है कॉल असिस्टेंट का पीचर मिलता है क्या होता है कैसे यूज करते सारी डिटेल में आपको आगे बताने मा रहा हूं आगे बढ़ने से पहले चलने को सब्सक्राइब कर लो नोटिशन बारे को ताकि हैसी नहीं अपने आपको सब्सक्राइब करें और हो सके मुझे करेंगा चैनल चैनल यहां पर आपको देखेंगे जैसा कि मैं आप रेकाव उन्हां और को पिक अप कर लिया को पर यहां पर आपको एक फीचर मिलता है कॉल असिस्टेंट का यह क्या कांकरता है इसमें दो mode आपको दे रखें, एक तो text call और एक live translator, live translator क्या है, कि मतलब कि आप जो सामने वाला बोलेगा, अगर वो हिंदी में बोल रहा है, तो वो आपको English में convert होके बताएगा, अगर वो English में बोल रहा है, वो आपको अगर आप language दों से भी change करना चाहें, कर सकते हैं, इसम से बंदे से बात कर रहे हैं, जिसके पास, जिसकी language आपको नहीं समझ में आ रहे हैं, उस language को यहाँ पर आप select कर लो, और उस language से आपको वो English में या विजस लेंग्वेज में भी आपको convert करना है, यहाँ पर आप convert कर सकते हैं, तो यह बहुत ही शांदर feature है, यह बन्यूए 6 6.1 में ही मिला है, और 6.0 में कुछ कुछ डिवाइजों में support करता है, पर बहुत ही अच्छा feature, रियल में बहुत अच्छा, जैसे किसी ने हिंदी में का है, उसको वो English में आप translate करके आपको यहाँ पर आपके सामने पता रहा है, और जैसे कि मैं यहाँ पर English में बोलूँग यहाँ पर आपको text call पर क्लिक कर दिना है, तो text call पर आपको normal आपने जैसा use कर रहा है, उस तरीके से यहाँ पर आप use कर पाएंगे, तो यह है live transition call जिसके बारे मैं आपको बताई दिया, उमीद है कि आपको मेरे वीडियो पसंद आई होगी, ऐसी नए अपडेट, ऐसी नए कमेंट करके हो सकते हैं, या फिर डारेक्ली इंस्टागरम फेस्बूक पर DM भी कर सकते हैं, सबसे जरूरी चीज, अगर अभी तक आपने मेरे जोन सबस्क्राइब नहीं किया, तो प्रीज़ आपको सबस्क्राइब कर लो, और आपको सबसे मिले और हो सके, मुझे इंस्टा